हेलो एवरीवन, तो चलो स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा वीडियो। ये एक क्वेरी है जो मेरे मैनेजर ने मुझे पूछा था। मेरे मैनेजर ने मेरे को ईयर एंड के टाइम पे आया और पूछा, अरे अहमद सुन ना, ज़रा azure में से virtual machine की डिटेल निकाल के दे देना। तो मैंने ये एक्सपोर्ट करके दे दिया। जब मैंने उसको ये एक्सपोर्ट करके दे दिया, यहाँ पे एक्सपोर्ट सी एस वी करके, तो उन्होंने मुझे बोला, यार अहमद यार ये virtual machine कभी क्रिएट हुआ यार, इतने सारे virtual machine यार पता ही नहीं चला यार, इतने सारे virtual machine कौन क्रिएट किए इतने सारे। अच्छा एक काम कर, ये कौन सी डेट को क्रिएट हुए ये भी निकाल के दे। मैं बोला कौन सी डेट को क्रिएट हुए ये मैं कहाँ से निकालूँ। तो मैं मैनेज व्यू में गया, मैं सोचा कोई कॉलम में एक कॉलम ऐड कर देता हूँ जिसमें मुझे डेट मिल जाएगी। मैं कॉलम ऐड करने के लिए गया तो क्या देखता हूँ, मुझे मिला नहीं, जो हम सबके साथ होता है। और मैं पता करने के लिए, सोचने के लिए मजबूर हो गया यार कौन सी डेट को क्रिएट हुआ होगा, क्यों माइक्रोसॉफ्ट ने ऐड नहीं किया। तो मैं देखा चलो यार एक virtual machine खोल के देखता हूँ, उसमें कहीं पता चल जाए। तो इधर भी पता नहीं चल रहा, अब मैं क्या करूँ। तो मैंने क्या किया मालूम, अपने टीम में Powershell वालों को ढूँढने लगा, यार किसी को कुछ पता है क्या, Powershell वाला स्क्रिप्ट से निकाल सकता है क्या। तो आप लोगों को कुछ करने की ज़रूरत नहीं, इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको ईजिली मिल जाएगा। कैसे है मालूम है क्या, मैं इस virtual machine में जाता हूँ, इसके अंदर डिस्क है, इसके अंदर ओ एस डिस्क है। ओ एस डिस्क के अंदर जाते तो हमको डेट क्रिएटेड और उसका टाइम मिल जाता है, राइट। तो अब उसका टाइम मिल गया, अब तो हम खुश हो गए। लेकिन ये अभी हमको एक्सपोर्ट करना है, तो हमको क्या करना है मालूम है क्या, डिस्क में जाना है। डिस्क से यहाँ पे ओनर भी दिखता है, ओनर virtual machine भी दिखता है और उनका टाइम भी दिखता है, नहीं दिखता है। लेकिन मैनेज व्यू में जाएँगे, एडिट कॉलम्स में जाएँगे और ऐड कॉलम करके हम टाइम क्रिएटेड डाल के ये शीट एक्सपोर्ट करके हमारे मैनेजर को दे सकते हैं। मोस्टली हमको याद रखना है कि हमारी ओ एस डिस्क के साथ हमेशा लिखा रहता है अंडरस्कोर ओ एस डिस्क, या तो majority of the time Windows का अगर ओ एस है तो उसकी डिस्क one twenty seven G B की रहेगी। तो बेसिकली इस तरह आप लोग कभी मशीन क्रिएट हुआ है ये डिटेल फाइंड आउट कर सकते हैं। So I hope the session was informative and you enjoyed the session. मिलेंगे अगले नेक्स्ट वीडियो में, जो कि बहुत शॉर्ट रहेगा वो भी, ताकि ये टिप्स एंड ट्रिक्स का वीडियो है तो आपको पता चल सके कि ह-, कैसे ये टिप्स एंड ट्रिक्स कैसे काम आती है। और याद रखिए, ये जब ये सब चीज़ अगर आपको नहीं पता चलती तो एक ही ऑप्शन है Powershell या resource graph queries. Resource graph query के बारे में भी और लेके आऊँगा। Powershell आपको सीखना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वो आपको बहुत ईजी तरीके से Powershell समझ में आ जाएगा। सो आज के लिए ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।